नमस्कार, ब्लैक एंड वाइट में आपका स्वागत है और मैं हूं वसीम राशिद। और आज फिर हम हाजिर हैं आपके सामने आज की कुछ ख़ास खबरों के साथ और उन खबरों के अंदर क्या है उनके खुलासे के साथ। तो चलिए सीधे चलते हैं डॉक्टर मनीष की तरफ और बात करते हैं डॉक्टर मनीष से। डॉक्टर मनीष, बहुत सारी खबरें हैं जिन पर हम बात करना चाहते हैं, लेकिन आज मैंने कोई ख़ास खबर इसलिए नहीं ली कि चॉइस मैं आप पर छोड़ रही हूँ, क्योंकि इतनी सारी खबरों में से पता नहीं आज आप किस पर बात करना चाहेंगे।
देखिए, आज फिर जो है आर्मी चीफ को लेकर हर अखबार में एक खबर आई है। एक Brajesh Mishra जी हैं
जी,
जिनके बारे में कहा जाता है कि ये अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के कर्ता धर्ता हुआ करते थे। कल उन्होंने बहुत ही एक सनसनीखेज बयान देने की कोशिश की।
बयान। जी।
ऐसा लगा कि Brajesh Mishra जी की बात को जो है पूरे देश की जनता जो है सर आंखों पे लेगी और उनकी बात को मान लेगी। लेकिन हो क्या रहा है कि जितने लोग, हकीकत कि ये जो आर्म्स डील में बिचौलियों की बात जो शुरू हुई है और chauthiduniya के साथ जो इंटरव्यू में General VK Singh ने जो खुलासा किया और उसके बाद से जो प्रकरण चालू हुआ है इस देश में, उसमें बहुत बड़े बड़े लोग शामिल हो गए हैं। वजह यह है कि पिछले 15-20 साल में जितने लोग अगर सच्चाई से हर डील, हर खरीदारी, हर समझौता के ऊपर जांच की जाए तो जितने डिफेंस मिनिस्टर अब तक बने हैं, वे जितने डिफेंस मिनिस्ट्री में लोग रहे हैं, जितने लोग इन समझौतों के पीछे अपना कुछ रोल अदा किया है, ऐसा नहीं कि सब बेईमान है, लेकिन उनकी परेशानी जो है वो बढ़ जाएगी। और उसी सिलसिले में Brajesh Mishra जी ने कल करण थापर के साथ इंटरव्यू में इन्होंने वक्तव्य दिया और यह भी कहा, देखिए
जी।
कि मैं General VK Singh को नहीं जानता, कभी मिला भी नहीं, लेकिन
मिला भी नहीं, यही कहा जी।
ये अब तक का सबसे खराब General है। वाह, आपने देश के लिए कौन सा तीर मार लिया? आपके जमाने में भी तो डील्स हुए थे। अगर Political क्लास में जो ईमानदार लोग हैं, ऐसा नहीं कि सारे का सारा पार्लियामेंट जो है बेईमान से भरा हुआ है, उसमें बहुत ईमानदार लोग भी हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आंदोलन से उठ के आए हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये चाहते हैं कि सिस्टम जो है साफ हो जाए, उनको आगे आना चाहिए और ऐसे लोगों से सवाल पूछना चाहिए। हर डील्स के ऊपर जो है this is time कि एक ट्रांसपेरेंसी के साथ इस देश को चलाया जाए। और वो ट्रांसपेरेंसी नहीं है तो जब तक ऐसे ऐसे लोग ये टेलीविज़न पे आकर के इनको वक्त दिया जाएगा और ऐसे लोगों के खिलाफ जो है ये वेनम उगलेंगे। जो लोग जो
मैं ये देख रही हूँ डॉक्टर मनीष, हो ये रहा है कि जो भी सच्ची बात सामने लेकर आता है सबसे पहले उसी को शक के दायरे में लाकर वहीं से उसकी जड़ें खोदनी शुरू कर दी जाती हैं।
ये तो देखिए, ये हमारे देश का जो सिस्टम में जो बना है कि जो भ्रष्टाचारी है, जो गलत काम करता है, जो दलाल किस्म का आदमी है, उसको इनाम मिलता है, और जो ईमानदार है, जो ईमानदार अधिकारी हैं, जो ईमानदार ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो ईमानदार नेता हैं, जो ईमानदार Political सोशल वर्कर है, उनको जो है फांसी पर लटका दो।
यही हो रहा है हमारे देश में। जी बिल्कुल बिल्कुल सही कहा।
यही जो है इस देश का माने वो कानून है। मीडिया में भी यही हाल है। जो दलाल किस्म के लोग हैं, देखिए वो कितने उनके पास घर है, जमीन है, सब कुछ है। तो ये एक माने ये एक बताता है कि किस तरीके से, और यही वजह है जब पार्लियामेंट में ये मसला उठा था तो वो सारी पार्टियां जिनके नेता, जिनके शीर्ष नेता इन सब चीज़ों से जुड़े हुए रहे हैं, वो लोग जो है General VK Singh के गर्दन मांग रहे थे कि भाई उसने लिखित कंप्लेन नहीं दिया, लिखित कंप्लेन नहीं दिया तो इसके लिए दोषी जो है General VK Singh हो गए। अब जब सामने आया है, Congress Party इस बात का जवाब दे, पार्लियामेंट में इस बात पे बहस होनी चाहिए कि जब Congress Party की एक एमएलए ने, हनुमंतप्पा ने 2009 में इस घोटाले, एग्जैक्टली इसी घोटाले के बारे में रिटर्न कंप्लेन दिया था, सोनिया गांधी से मुलाकात की, सोनिया गांधी को मेमोरेंडम दिया, सारे सबूत दिए, AK Antony को दिया, गुलाम नबी आजाद को दिया, मोइली को दिया,
नबी आज़ाद को दिया जी,
मैंने सारे जो मैंने इंपॉर्टेंट लोग हैं सरकार में, उन सबको इस बात की जानकारी थी, रिटर्न कंप्लेन भी था, लेकिन कोई एक्शन नहीं।
लेकिन मैं ये नहीं समझ पा रही डॉक्टर मनीष कि जिस तरीके से खुलासे सामने आ रहे हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक स्कैम्स के जिस तरीके से, उसमें प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं आती है?
देखिए, he wants to keep away from all this things. Prime minister की तो बात आपने कह दी, राहुल गांधी क्यों चुप है? सोनिया गांधी का स्टेटमेंट क्यों नहीं है? अच्छी अच्छी बातें होती है तो सोनिया गांधी का बयान आ जाता है, किसी चीज पे क्रेडिट लेना होता है तो राहुल गांधी का बयान आ जाता है, उनका बयान नहीं आता है तो दूसरे लोग आकर के बोल देते हैं। इतना बड़ा हादसा हो रहा है, अब ये छोड़ दीजिए ना, BJP क्या कर रही है, लेफ्ट क्या कर रही है? भारतीय जनता Party एक ऐसी Party हो गई है जो जिसके लिए जो पूरा जो भ्रष्टाचार का जो तंत्र इस देश में जो लूट मची हुई है, उस की जवाबदेही और जिम्मेदारी ये BJP भी उतनी है। रीजन, आप इतने ही कमजोर हो गए हो, आप इतने ही जो है बिल्कुल जो जनता के आवाज़ों को जो है उठाने को जो आपने ख़त्म कर दिया है कि सरकार को ये हिम्मत हो गई है कि वो जो मन आता है वो करती है।
वो करती रहती है।
अभी आप देखिए, एक शर्मनाक खबर है, Congress का इतना बड़ा कद्दावर लीडर YSR, जिन्होंने आंध्र प्रदेश में Congress को माने जीरो से जो है माने महल में बिठा दिया, उसके बेटे ने सही डिमांड की। Why do you want all the time that तुम आपका जो चीफ मिनिस्टर हो वो कठपुतली हो? ये BJP और Congress Party, ये क्या चलन है इस देश के अंदर में? ये दोनों मेजर पार्टियां ऐसे ऐसे लोगों को मुख्यमंत्री बनाएंगे जिसका न जिसके पास न लोग हैं, न जिनके पास न समर्थन है, जिनके पास न कोई कैलिबर है। वो कैलिबर होगा तो Party के लोग जानते होंगे, देश की जनता के सामने नहीं आया है। बहुगुणा को उठा के ले आए, कहाँ हमने तो नाम नहीं सुना था, ना ही उनका कोई रोल मैं जानता हूं कि उत्तराखंड में कुछ हुआ, लेकिन आपने जो है उठा करके, क्योंकि लॉयल है, आपने इसी तरह से जो है हर जगह जो है, तो
और जो 40 साल से आपकी सेवा कर रहा है और जो सच में ही लॉयल है, उसको आपने पलट के नहीं देखा, उसको आपने बेकार है।
हाँ उस नहीं, उसको नहीं, वो तो बेकार है, वो जाएगा कहाँ?
बिल्कुल
उसको तो आपने समझ लिया कि घर में बना हुआ कोई मैंने ये हो कि वो जाएगा कहाँ।
बिल्कुल सही बात है।
अब आप देखिए, उसके बेटे ने सही डिमांड की, उसके पास समर्थन था, एमएलए थे, सब कुछ था, आपने उसको कंट्रोल नहीं कर सका, Party जो है उसको कंट्रोल नहीं कर सके।
नहीं कर सकी।
वजह ऐसा नहीं कि चीफ मिनिस्टर ही बना देते, अरे उसको कुछ मंत्री का पद दे देते, उसको एकोमोडेट करते। और अगर Political लड़ाई लड़नी है तो Political लड़ाई लड़िए। Congress Party ये बताए कि भाई कि it was not YSR, Congress party की आइडियोलॉजी, उसका संगठन, उसके कार्यकर्ता इतने इंपॉर्टेंट थे, उनकी मेहनत से जो है आंध्र प्रदेश में जो है Congress Party इस जगह पे पहुंची है। अब Political लड़ाई लड़िए, मरे हुए आदमी के ऊपर केस करवा रहे हैं। CBI जो है, जो लोग जो हैं वो ये तो भारत के संस्कृति संस्कार से भी जो है ये जो है इसको जो है ये नहीं किया जाता। मरे हुए तो दुश्मन के बारे में भी लोग खराब नहीं बोलते, ये तो आपका अपना था। पता नहीं ये देश में क्या चल रहा है। भ्रष्टाचार के नाम पे आप जो है अलग किस्म का जो है भ्रष्टाचार शुरू हो गया है, जिनको पकड़ना है उसको पकड़ा नहीं जाता।
और भ्रष्टाचार का एक पन्ना खुला है ये फौज का। आप देखिए, एक पन्ना खुलने से कितने सारे मामले सामने आते चले जा रहे हैं।
देखिए, एक पन्ना नहीं है, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें प्रिएम्बल है जो पूरा सार रखता है।
और मेरे ख्याल में एक फूट का जी जो
डिफेंस बजट हिंदुस्तान की सरकार सबसे ज्यादा खर्च जो है डिफेंस पे करती है, और पता नहीं क्या हो रहा है। डिबेट BJP को यह सवाल पूछना चाहिए, इसके लिए तो देश में बंद कर देना चाहिए, आंदोलन करना चाहिए कि कल अगर पाकिस्तान के साथ खुदा न खास्ते कोई जंग हो जाए तो हम क्या करेंगे। और जो कमियां General VK Singh ने बताई है, क्या वो सही है? अगर वो सही है तो डिफेंस मंत्रालय में बैठे अधिकारियों को इमीडिएटली जो है, जो लोग इस सामान को खरीदने की जिम्मेदारी है, जो मेंटेनेंस की जिनकी जिम्मेदारी है, चाहे वो कोई भी हो, आर्मी का General हो, VK Singh साहब हो, तो VK Singh जिम्मेदार हैं इन कमियों के लिए, कोर्ट मार्शल कर दीजिए उनका। अगर परचेजिंग का दायित्व जो है, फाइल पे साइन करने का दायित्व उनका है और नहीं हो पा रहा है, तो उनको आप बाहर करो। सरकार की स्ट्रेटजी समझिए। अब इस केस में सोनिया गांधी को चिट्ठी के जरिए, मुलाकात के जरिए बताया जाए, माने बहुत सारे लोगों का नाम आ गए, किन लोगों को मालूम था।
जी जी
अब इन्होंने क्या किया, Brajesh Mishra को तैयार कर दिया कि तुम जाकर के बोल दो General के खिलाफ, इन्होंने आकर के बोल दिया। BJP को आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर Brajesh Mishra के बयानों की जो है निंदा करनी चाहिए, अन्यथा ये माना जाएगा कि इस पूरे जो घोटाला और भ्रष्टाचार का जो तंत्र है, इसमें सारी Political पार्टियां जो हैं वो मौसेरे भाई, ये बिल्कुल जो है वही सिस्टम जो है चला रहा है।
करनी चाहिए।
और जब इस तरह का संदेश जो है Political पार्टीज, संसद, एमपीज, देश चलाने वाले लोग जनता को देंगे तो जनता यही कहेगी कि अरविंद केजरीवाल जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं कि भाई भ्रष्टाचारियों ने कब्जा कर रखा है, ये डेमोक्रेसी जो है परवर्टेड हो गई है, ये डेमोक्रेसी जो है डिरेल हो गई है।
बिल्कुल, उस पर आरोप लगाकर आप चाहते हैं, बिल्कुल।
फिर जो सुब्रमण्यम स्वामी जी जो कह रहे हैं, लोग बोलेंगे सही बात कह रहा है। फिर आप ये कहोगे कि भाई कि पार्लियामेंट के ऊपर हमला हो रहा है। अरे हमला किस बात का हो रहा है? आप अपनी करतूतों की वजह से, आप जो है उल्टी पुल्टी हरकतों की वजह से आप निशाने पे आ रहे हो। सच का साथ देना आपको आना चाहिए। और फिर जब Ramdev कहते हैं कि भाई कि जो Political Party सब जो है सब के सब चोर हैं, ये सब के सब काला धन बटोर रहे हैं, सब के सब जो है विदेशों में पैसा जमा कर रहे हैं, तो क्या गलत कह रहे हैं?
एक बात बताइए डॉक्टर मनीष, इतना सब के बाद आज जैसे डिफेंस मिनिस्ट्री की मीटिंग होने वाली है और इतना हम सुना, ये बताइए कि क्या होना चाहिए, एग्जैक्टली क्या होना चाहिए इस वक्त?
देखिए, मैं तो ये कहता हूं कि सबसे पहली चीज इस देश में इन देश चलाने वाले लोगों को उस दिमाग से ये हटाना पड़ेगा कि they are the rulers, कि हम सत्ता में हैं और सत्ता जो है पावरफुल है और सबसे पावरफुल है। इस दिमाग को, इस मेंटालिटी को, इस सिकनिंग मेंटालिटी को हटाना पड़ेगा। कोई फ्यूडलिज्म नहीं चल रहा है इस देश के अंदर में, और ना ही लोग जो है उसके लिए तैयार हैं। पुराने जनरेशन के लोग कुछ हद तक जो है इस चीज़ से एग्री भी कर जाएं, डर भी जाएं। ये 2-3 साल के बाद जो लड़के जो कॉलेज से बाहर निकल रहे हैं, ये क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, ये भगवान ही मालिक है इसके लिए। यूथ की संख्या बढ़ रही है, यूथ के टेम्परामेंट को समझना ज़रूरी है। ये सब वो कोई नहीं सुनने वाला, कोई वो जमाना चला गया। क्या आपने एक भाषण दे दिया, आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, एक स्टेटमेंट जारी कर दिया और लोग जो है आप पे भरोसा कर लिए कि भाई मामला खत्म हो गया, क्योंकि जो है फलाना फलाना इतने बड़े लीडर ने ये स्टेटमेंट दे दिया। अब ये स्टेटमेंट को जो है यहाँ ऑपरेशन करेंगे गली मोहल्ले में लोग।
अवेयरनेस लेवल इस तरह का चला गया है, इंफॉर्मेशन की जो सप्लाई है वो इतना बड़ा और इतना क्विक है कि संसद में बैठे लोगों को मालूम नहीं चलेगा, पूरा देश जो है, देश में हाहाकार मच जाएगा। तो ये इस तरीके का सिस्टम है, इस चीज़ को पहचानने की ज़रूरत है। तो जितने डील्स हो रहे हैं वो ट्रांसपेरेंट हो, you bring in experts. ये IAS officers वगैरह क्या एक्सपर्ट हैं? कोई हिस्ट्री पढ़ के, कोई सोशल साइंस पढ़ के वो डिफेंस एक्सपर्ट कैसे बन जाता है? How these people land up in that kind of decision making system? और जो एक्सपर्ट है इसका, वो बेचारा कहीं रिसर्च इंस्टीट्यूट में और कहीं पे जाकर के वो कलम घिस रहा होता है। जिन्हें इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी होती है वो गलत जगह बैठा हुआ है, जिन्हें नहीं मालूम है वो सब के सब वहाँ बैठे हुए हैं। एक बात मैं जो समझने के लिए मैं ज़रूर कहूँगा
जी
कि बेसिकली जो 60 साल 70 साल से जो सिस्टम जो चला आ रहा है, समटाइम्स it happens, इतना जो है ग्रेस मार्क देना चाहिए, हालांकि वो नहीं देना चाहिए लेकिन फिर भी देना चाहिए कि पढ़ा लिखा अवेयर मिनिस्टर, अच्छा आदमी भी, ईमानदार आदमी भी, वो इस सिस्टम के गफलत में फंस जाता है। एंटनी साहब is not a bad man, he is not, मैं बता रहा हूँ, वो हार्डकोर, वो जिसको मैंने करप्ट आदमी है, वो he is not that kind of person. ये ग्रेसफुली मैं बता रहा हूँ आपको। लेकिन होता क्या है कि आप ऐसे सिस्टम में ही फंस गए हो कि आप उससे निकल ही नहीं पाते। मैं बस एक बात में कह रहा हूं कि हमने बहुत सारे ऐसे भी लीडर्स को देखे हैं कि जो पर्सनल लाइफ में इतना ज़्यादा कार्यकर्ताओं के साथ हिलने मिलने, आपस में बातचीत करने वाले लोग थे, जब ये मंत्री बन जाते हैं पता नहीं उनके दिमाग में क्या घुस जाता है। मैं नाम नहीं लूंगा, मैं बहुत ऐसे लोगों को मैं जानता हूं कि मंत्री बनते ही उनका पूरा चाल चरित्र और चेहरा ये तीनों बदल गया। फिर कोई कार्यकर्ता से मिलने की, और कोई कार्यकर्ता मिले तो कार्यकर्ता तो टफ बात कहेगा, जैसे पहले बात करता था वो अब भी वो ऐसे ही बात करेगा। तो इन नेताओं को लगता है कि ये बदतमीज लोग हैं, उनके अपने कार्यकर्ता उनको बदतमीज लगने लगते हैं, कोई सही सजेशन बुरा लगने लगता है, उनको लगता है कि ये सब मूर्ख हैं जो सजेशन दे रहे हैं। वजह ये जो IAS पदाधिकारी जिसको हम लोग कहते हैं, ये इस तरीके से yes sir, good morning sir, good afternoon sir, और ये सर वो सर, ये कानून, ये नियम, ये फाइल, ये वैसे, ये एक ऐसा इनको ट्रेनिंग दिया गया है कि अच्छे अच्छे व्यक्ति का जो है ना बुद्धि जो है ये लोग भ्रष्ट कर देते हैं।
जी, भ्रष्ट कर देते हैं। <laughs> चलिए डॉक्टर मनीष, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, तो ये था हमारा आज का ब्लैक एंड वाइट प्रोग्राम। पता नहीं कैसे एक शेर याद आ रहा है, एक से बढ़कर एक है कातिल, किस पे कोई इल्ज़ाम लगाए, कत्ल भरी महफिल में हुआ है, खून के छींटे सब पे आए। तो ये एक ऐसा Scam सामने है जिसमें एक से बढ़कर एक लोग सामने आ रहे हैं। अब देखिए कि कहाँ पर जाकर ये ऊंट किस करवट बैठता है, ये तो हम आगे आपको बताते रहेंगे। तो हमें इजाज़त दीजिए, कल अपने इसी प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।